Namskar dosto, apka hmre youtube channel Study With BIPIN में हार्दिक स्वागत है। तो आज हम लोग भौतिक विज्ञान से संबंधित सामान्य ज्ञान के अंतर्गत दूसरा सेट देखेंगे। दूसरे सेट के अंतर्गत आने वाले क्वेश्चंस जो आपके वनडे एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होंगे, तो इसको आप पूरा देखिएगा और आप hamre channel को SUBSCRIBE ज़रूर करिएगा। आगे आने वाली वीडियोस आपके लिए एग्ज़ाम्स के लिए काफ़ी helpful होंगी। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आज दूसरे सेट के कुछ क्वेश्चन और उनके आंसर्स। आप लोग भी कुछ प्रैक्टिस करिएगा कि आप लोग को इन क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस आ रहे हैं वह हमको कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए देखते हैं। अब दूसरे सेट के अंतर्गत जो क्वेश्चंस हैं उसमें पहला क्वेश्चन है, एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? ऑप्शन है तरंगदैर्ध्य, आवर्तकाल, आवृत्ति, समय। तो एंगस्ट्रॉम क्या मापता है? तो एंगस्ट्रॉम जो है तरंगदैर्ध्य को मापता है। जो आंसर से सही है उसको हम हाईलाइट रेड कलर से कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, इस परिघटना का क्या कारण है? ऑप्शन है श्यानता, गुरुत्वीय त्वरण, पृष्ठ तनाव या इनमें से कोई नहीं। तो लोहे की पतली सुई पानी की सतह पर पृष्ठ तनाव के कारण तैराई जा सकती है। इसका सही आंसर होगा पृष्ठ तनाव। अगला क्वेश्चन है, एक हार्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? एक हार्स पावर कितने वाट के बराबर होता है? ऑप्शन है 450 वाट, 600 वाट, 734 वाट या फिर 746 वाट। तो इसका आंसर होगा 746 वाट। अगला क्वेश्चन है, बर्नौली प्रमेय आधारित है ऊर्जा संरक्षण पर, संवेग संरक्षण पर, आवेश संरक्षण पर या इनमें से कोई नहीं। तो बर्नौली की प्रमेय जो होती है ये ऊर्जा संरक्षण पर आधारित होती है। अगला क्वेश्चन है, बर्फ पर दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक क्या होगा? घट जाएगा, बढ़ जाएगा, शून्य हो जाएगा या अपरिवर्तित रहेगा? तो बर्फ पर दाब बढ़ाने पर उसका गलनांक घट जाएगा। पहला ऑप्शन सही है। ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है? ऑप्शन है चांदी, सोना, तांबा, एल्युमिनियम। तो ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक जो है चांदी।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी ऊष्माधारिता अधिक है? ऑप्शन है बेंजीन, जल, स्वर्ण का टुकड़ा या फिर लोहे का टुकड़ा। तो ऊष्माधारिता सबसे अधिक किसकी होती है? जल की। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है? ऑप्शन है तांबा, सीसा, जल, कांच। तो विशिष्ट ऊष्मा का मान सबसे ज़्यादा भी जल में ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आणविक संगठन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? जैसे ऊष्मा का संप्रेषण, संवहन, विकिरण, चालन या प्रकीर्णन। तो आणविक संगठन के द्वारा जो ऊष्मा का संप्रेषण होता है वो संवहन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित द्रवों में कौन सा ऊष्मा का बहुत अच्छा चालक है? द्रव की बात हो रही है। ऑप्शन है ईथर, बेंजीन, पारा या फिर पानी। तो द्रवों इन चारों में पारा सबसे अच्छा ऊष्मा का चालक है। अगला है, ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है ऊर्ध्वपातन, दूसरा है वाष्पीकरण, तीसरा है पिघलना और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो ठोस कपूर से कपूर वाष्प बनने की क्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऊष्मा गतिकी के प्रथम नियम से संरक्षित होता है। ऑप्शन है संवेग, ऊर्जा, ऊर्जा और संवेग दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऊष्मा की गति के प्रथम नियम से ऊर्जा संरक्षित होती है। जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? मतलब ध्वनि तरंगे किस प्रकार की तरंगे हैं? ऑप्शन है अनुदैर्ध्य, दूसरा ऑप्शन है अप्रगामी, तीसरा ऑप्शन है अनुप्रस्थ और चौथा ऑप्शन है विद्युत चुंबकीय तरंगे। तो ध्वनि तरंगे की प्रकृति जो होती है ये अनुदैर्ध्य तरंगों की होती है, यानी ध्वनि तरंगे अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की चाल अधिकतम होती है। ऑप्शन है जल में, वायु में, निर्वात में या इस्पात में। तो ध्वनि की चाल जो है अधिकतम इस्पात में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगें किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती हैं? ऑप्शन है विवर्तन, अपवर्तन, परावर्तन या इनमें से कोई नहीं। तो ध्वनि तरंगें परावर्तन के कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करती हैं। डॉपलर प्रभाव संबंधित है मुद्रा प्रचलन से, मनोविज्ञान से, ध्वनि से या फिर जनसंख्या से। तो सम बहुत इजी क्वेश्चन है, डॉपलर प्रभाव जो है ध्वनि से संबंधित है।
कौन सी तरंगें शून्य में संचरण नहीं हो सकती? शून्य का मतलब है निर्वात में। कौन सी तरंगें निर्वात में संचरण नहीं कर सकती हैं? तो ऑप्शन है ऊष्मा, ध्वनि, प्रकाश या इनमें से कोई नहीं। तो ध्वनि तरंगें यानी कि जो अनुदैर्ध्य तरंगें होती हैं, इनके चलने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता होती है, ये जो है निर्वात में संचरण नहीं कर सकती हैं। अगला क्वेश्चन है, जब ध्वनि तरंगें चलती हैं तो अपने साथ क्या ले जाती हैं? ऑप्शन है द्रव्यमान, ध्वनि, तीसरा है ऊर्जा और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो जब ध्वनि तरंगें चलती हैं तो अपने साथ क्या ले जाती हैं? ऊर्जा लेके जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, जब प्रकाश के लाल, हरा और नीला रंगों को समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग कौन सा होगा? ऑप्शन है काला, दूसरा ऑप्शन श्याम, तीसरा है सफ़ेद, फिर चौथा है मैजेंटा। तो जब तीनों लाल, हरा और नीला को मिलाया जाएगा तो जो कलर बनेगा होगा सफ़ेद। अगला ऑप्शन है, कैमरे में किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है उत्तल, दूसरा है वर्तुलाकार, तीसरा है समान चौड़ाई का और चौथा है अवतल। तो कैमरे में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को, को प्रत्यारोपित किया जाता है? पहला ऑप्शन है लेंस, दूसरा है कार्निया, तीसरा है पूरी आंख, चौथा है रेटिना। तो कार्निया जो है नेत्रदान किया जाता है। अगला ऑप्शन है मायोपिया का क्या तात्पर्य है? निकट दृष्टि दोष, वर्णांधता, दूर दृष्टि दोष या इनमें से कोई नहीं। तो मायोपिया जो है निकट दृष्टि दोष को कहा जाता है। अगला ऑप्शन है दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो एडिसन, गुटेनबर्ग, गैलीलियो, इनमें से कोई नहीं। तो दूरबीन का आविष्कारक गैलीलियो। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है? नीला प्रकाश, लाल प्रकाश, पीला प्रकाश या फिर हरा प्रकाश? तो इसका आंसर होगा नीला प्रकाश। अगला क्वेश्चन है, जल में वायु का बुलबुला किस भांति व्यवहार करता है? उत्तल लेंस, उत्तल दर्पण, अवतल लेंस या अवतल दर्पण? तो जल में वायु का बुलबुला जो है अवतल लेंस की तरह व्यवहार करता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होती है? वायु, जल, कांच या फिर निर्वात? तो इसका आंसर होगा कांच में प्रकाश की गति इन चारों ऑप्शन में न्यूनतम होती है। किसी तारे के रंग से तारे का क्या पता चलता है? तारे की दूरी, तारे का ताप, तारे का भार या तारे का आकार? तो तारे के रंग से तारे के ताप पर निर्भर करता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित तिथियों में किसमें दोपहर को आपकी छाया सबसे छोटी होती है? 12 अप्रैल, 2 मार्च, 18 मार्च या 21 जून? तो 21 जून उत्तरी गोलार्ध में जो है बड़ा दिन होता है, या जो है इस दिन जो है सूर्य कर्क रेखा पर चमकता है, इसलिए जो है छाया सबसे छोटी होगी। अगला क्वेश्चन है, पानी के ऊपर तेल परत का चमकना उदाहरण है व्यतिकरण का, प्रकीर्णन का, अपवर्तन का, इनमें से कोई नहीं। तो पानी के ऊपर तेल का चमकना व्यतिकरण का उदाहरण है। अगला क्वेश्चन है, अबिंदुकता का दोष दूर करने के लिए निम्नलिखित में से किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? अवतल लेंस, उत्तल लेंस, सिलेंड्री लेंस या फिर द्विफोकलीय लेंस।